जय श्री कृष्णा एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, एकदम फर्स्ट क्लास। और एग्जाम्स की जो आपकी प्रिपरेशन है वो भी अच्छी चल रही होंगी। एग्जाम्स का महीना आ चुका है, दस दिन बाद आपके एग्जाम्स हैं। On an average I guess दस बारह दिन जो भी आपके बचे हैं। अगर आपके एग्जाम्स ट्वेंटी अगर ट्वेंटी से शुरू हो रहे हैं तो तो दस दिन भी नहीं है, और अगर ट्वेंटी फोर्थ से स्टार्ट हो रहे हैं तो ऑन एन एवरेज आपके पास दस बारह दिन बचे हुए हैं, राइट। अब इस टाइम पे क्या होता है कि जैसे जैसे एग्जाम्स पास आने शुरू हो जाते हैं, दिन कम होना शुरू हो जाता है, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है, बहुत स्ट्रेस हो जाता है, राइट, एंग्जाइटी हो जाती है। एग्जाम्स का जो फियर होता है ना, बड़ा ख़राब सा होता है, है ना, पेट में गुदी गुदी होने लग जाती है, ठीक है, पढ़ाई ढंग से होती नहीं है, बस यही सोचते रहते हैं कि एग्जाम्स में क्या होगा क्या नहीं होगा। और आपका जो बैच है वो तो एक स्पेशल बैच है, क्योंकि वो एक्चुअली में पहली बार बोर्ड्स एग्जाम्स देने वाले हैं। टेंथ में आपके बोर्ड्स नहीं हुए थे, है ना, मतलब ये तो ऐसी फील आ रही है कि आपको डायरेक्टली वर्ल्ड कप का फाइनल खेलने के लिए भेज दिया गया। पहले कुछ हुआ ही नहीं है, कोई प्रैक्टिस सेशन वगैरह कुछ भी नहीं हुआ है। जनरली क्या होता है कि कोई बच्चा टेंथ का बोर्ड्स देकर आता है तो उसको पता होता है कि हाँ बोर्ड्स का एनवायरनमेंट ऐसा होता है, लेकिन आपने वो भी एक्सपीरियंस नहीं किया। टेंथ तो हम टॉप कर आ गए हैं, है ना। इलेवेंथ में जनरली बेसिकली अभी तक आपने जो भी एग्जाम्स दिए हैं वो स्कूल्स में दिए हैं, स्कूल्स के क्लासरूम्स में आप बैठे हो, दोस्त आपके आसपास हैं, स्कूल टीचर्स हैं, तो उतनी टेंशन बिल्ड नहीं होती है, उतनी टेंशन फील नहीं होती है। अभी तक आपने वो बोर्ड्स वाली फील ली नहीं है, और उस वजह से भी थोड़ी ज़्यादा टेंशन होती है, थोड़ा ज़्यादा स्ट्रेस होता है। यस और नो? और भी बहुत सारे रीजंस हैं। तो आज की इस वीडियो में, क्योंकि मुझे लगता है इस टाइम पे ये वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है, तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि पहली बात तो ये टेंशन क्यों होती है कि हम जब स्कूल्स के एग्जाम्स देते हैं, है ना, स्कूल के एग्जाम्स भी तो देते हैं, आपने प्री बोर्ड्स दिए, स्कूल्स के जो नॉर्मल यूटीज़ वगैरह होते हैं वो भी दिए हैं, उस टाइम पे इतनी टेंशन नहीं होती है जितनी हमको बोर्ड्स की टेंशन है कि बोर्ड्स हैं, बोर्ड्स बारहवीं के बोर्ड्स हैं, तो ऐसा क्या है बारहवीं के बोर्ड्स में, क्यों हो रही है इतनी टेंशन, है ना, क्यों पेट में गुदी गुदी हो रही है, क्यों एंग्जाइटी हो रही है, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे रीजंस क्या है। क्योंकि एक बार हमने रीजंस को आइडेंटिफाई किया कि यार ये रीजन है, तो उसका सोल्यूशन डिस्कस करना आसान हो जाता है, है ना। तो जहां तक मुझे लगता है क्या क्या रीजंस हो सकते हैं, तो सबसे पहला रीजन, देखो मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, ठीक है, कि मैं आपको बहुत ही साइंटिफिकली बता पाऊँ, लेकिन मैंने बहुत सारे बच्चों से डिस्कशंस करी है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के मेरे पास व्हाट्सएप पे मैसेज आते हैं, ईमेल्स आती हैं कि हमें टेंशन हो रही है, ये हो रही है। तो जो मैंने डिस्कशंस करी है, जो मैंने बुक्स में पढ़ा है, जो मैंने वीडियोज़ देखी है, तो जो भी मेरी ऑब्जर्वेशन और खुद का जो एक्सपीरियंस है, क्योंकि मैंने भी तो एग्जाम्स दिए हैं, सी ए के एग्जाम्स दिए हैं, ट्वेल्थ के जो बोर्ड्स के एग्जाम थे उसका जो एक एक्सपीरियंस था वो मुझे बहुत अच्छे से याद है। ज़्यादा पुराना नहीं हूँ मैं, ठीक है, मुझे ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, तो डेफिनेटली इन सब चीज़ों से जो मैंने सीखा है, जो मुझे पता है, वो मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो सबसे पहला रीज़न जो मुझे लगता है कि जिसकी वजह से आपको ज़्यादा टेंशन हो सकती है, वो है लैक ऑफ प्रिपरेशन। अब लैक ऑफ प्रिपरेशन में ना बहुत सारे पॉइंट्स हैं। सबसे पहले देखो, दो स्टूडेंट्स होते हैं जिनका एक्चुअली में प्रिपरेशन कम हुआ है, मतलब पूरे साल ढंग से प्रिपेयर नहीं किया। बहुत सारे बच्चे ऐसे हो सकते हैं कि ढंग से पढ़ाई हुई नहीं है किसी भी रीज़न से, है ना, रीजंस कुछ भी हो सकते हैं, पढ़ाई ढंग से नहीं हुई है। तो अब क्या हो रहा है, जैसे जैसे एग्जाम्स आ रहे हैं, है ना, जैसे जैसे आप सैम्पल पेपर्स कर रहे हो तो आपको रियलाइज़ हो रहा है यार तैयारी पूरी नहीं है, और तैयारी पूरी नहीं है यही सोच सोच कर टेंशन हो रही है कि बोर्ड्स में क्या होगा, है ना, घर वाले क्या बोलेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और दूसरे स्टूडेंट होते हैं जिन्होंने प्रिपरेशन करी है लेकिन उनको बार बार ये फील आ रहा है कि यार ये रह गया वो रह गया। मतलब ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं ना कि जिन्होंने कुछ सब कुछ पढ़ लिया है, जिन्होंने सब कुछ पढ़ लिया लेकिन फिर भी ये फील आ रही है कि यार कुछ नहीं पढ़ा, कुछ नहीं पढ़ा। और ऐसा होता है, ऐसा कई स्टूडेंट्स के साथ होता है कि यार अभी भी ऐसा लग रहा है कि भूल जाऊंगा, एग्जाम्स में याद नहीं आया तो क्या होगा। तो दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो एक तो ये रीज़न हो सकता है कि आपने प्रिपरेशन ढंग से नहीं करी है, या प्रिपरेशन करी है लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा है कि नहीं करी है, है ना, राइट। तो इस रीज़न से आपको काफ़ी स्ट्रेस होता है। उसके बाद जो सेकंड रीज़न मुझे लगता है, जो हमारा मेजर रीज़न है, वो है एक्सपेक्टेशंस। बहुत गंदा रीज़न है भाई, मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। एक्सपेक्टेशंस किसकी सर? पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशन होती है, है ना, कि ट्वेल्थ के बोर्ड्स में अपना बच्चा बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आएगा। टीचर्स की एक्सपेक्टेशंस होती है, जब आप let's say आप एक स्टार्टिंग से काफ़ी अच्छे स्टूडेंट रहे हो, आपके प्री बोर्ड्स में अच्छे मार्क्स आए हैं, तो टीचर्स को पता चल जाता है कि यार ये ये स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो एक्चुअली में ninety five percent, ninety seven percent, ninety percent cross कर देंगे, है ना। तो उनकी एक्सपेक्टेशंस आपसे ज़्यादा होती है। मैं भी उस कैटेगरी में रहा हूँ, मुझे भी पता है कि कितना बर्डन फील होता है। आपके दोस्तों की एक्सपेक्टेशंस हो सकती है, आपके रिलेटिव्स की हो सकती है, सोसाइटी की एक्सपेक्टेशंस हो सकती है कि जो आपके आस पड़ोस के लोग हैं उनको पता होता है कि हाँ ये बच्चा बहुत पढ़ने वाला है, ठीक है, तो उनको बहुत एक्सपेक्टेशंस होती है कि भाई बारहवीं के बोर्ड्स हैं, इसका रिजल्ट आएगा, पूछेंगे पूछेंगे। तो ये बहुत सारी एक्सपेक्टेशन ना, बहुत बर्डन, बहुत बड़ा बर्डन होता है कि यार इन सबकी एक्सपेक्टेशंस है हमसे, राइट। और ये सोच सोच के डर लगता रहता है कि यार अगर ये एक्सपेक्टेशंस पूरी नहीं हुई तो, अगर मेरे मार्क्स नहीं आए तो मैं इनको क्या जवाब दूंगा, मैं अपने टीचर्स को क्या बोलूँगा, टीचर्स मुझसे बहुत हाई एक्सपेक्ट कर रहे हैं, है ना, राइट। दोस्त भी एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कुछ कुछ, उसके बाद पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशन है। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न होता है जिसकी वजह से डर लग रहा होता है। डर लग रहा है, बिल्कुल डर लग रहा है, टेंशन हो रही है, स्ट्रेस हो रहा है, तो इसके बारे में बात करेंगे। एक ये रीज़न मुझे लगता है कि बहुत बड़ा रीज़न है। उसके बाद एक रीज़न होता है कि यार जो हमारे पिछले एग्जाम्स हुए हैं, जो मेरी पास्ट परफॉर्मेंस हुई है, वो शायद अच्छी नहीं हुई है। जैसे फॉर एग्जाम्पल प्री बोर्ड्स आपने दिए, आपके एक प्री बोर्ड में मार्क्स अच्छे नहीं आए, उससे क्या होता है, कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है। कि आपने प्री बोर्ड दिया, हाँ प्री बोर्ड आपने दे दिया लेकिन मार्क्स अच्छे नहीं आए, उसके बाद आपने मेहनत करी है, उसके बाद आपने इंप्रूव किया है, लेकिन फिर भी वो प्री बोर्ड के मार्क्स कहीं ना कहीं आपको डराते रहते हैं कि यार जब मेरे स्कूल के प्री बोर्ड्स में मार्क्स अच्छे नहीं आए तो बोर्ड्स में, अगर बोर्ड्स में भी नहीं आए तो बोर्ड्स में कैसे आएंगे, है ना। तो एक चीज़ ये रहती है कि यार जो पास्ट पेपर्स हुए हैं, जो पास्ट परफॉर्मेंस है वो बड़ी ख़राब हुई है, तो यार अब तो मुझे डायरेक्टली क्या करना है, डायरेक्टली ग्राउंड पे उतरना है, फाइनल मैच खेलना है, तो अगर मैं पहले के मैच ख़राब खेल के आया हूँ तो यहाँ मैं कैसे अच्छा परफॉर्म करूँगा, ये एक रीज़न होता है। और एक और रीज़न जो मुझे लगता है वो होता है कंपैरिजन। इस पर हम बहुत डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। कंपैरिजन का मेरा मतलब क्या है कि बहुत अलग अलग टाइप के कंपैरिजन होते हैं, है ना। एक कंपैरिजन क्या हो सकता है, पहला आप क्या हो सकता है कि let's say आपने किसी दोस्त से पूछ लिया कि यार ये क्वेश्चन तुझे आता है और उसको आता है लेकिन आपको नहीं आता। हाँ, या ऐसा हो सकता है किसी दोस्त ने आपसे कोई क्वेश्चन पूछ लिया, उसको आता है आपको नहीं आता है, या किसी के मार्क्स बहुत अच्छे आ रहे हैं। तो बहुत अलग अलग टाइप के कंपैरिजन्स होते हैं इस टाइम पे, तो बहुत ज़्यादा होते हैं। किसी के प्री बोर्ड्स में मार्क्स अच्छे आ गए हैं, राइट। जैसे थ्री इडियट्स में जो डायलॉग है कि यार दोस्त के अगर मार्क्स अच्छे ना आए, फेल हो जाए तो बुरा लगता है, लेकिन अगर दोस्त के मार्क्स ज़्यादा आ जाएँ तो और भी बुरा लगता है। ख़राब डायलॉग है लेकिन कहीं ना कहीं रियलिटी है। <laughs> यस नो, हार्श रियलिटी है। हाँ जी, हार्श रियलिटी है। तो कंपैरिजन से भी टेंशन होती है, राइट। कई कई बार ऐसा होता है कि कोई दोस्त आपको फ़ोन भी कर देता है कि क्या तूने ये पढ़ लिया और आपने वो नहीं पढ़ा होता। अलग ही टेंशन भाई, अलग अलग ही लेवल की टेंशन हो जाती है। आप बाकी जो कर रहे हो उस सबको छोड़ देते हो और जो उसने पूछा है, जो चैप्टर से उसने पूछा है वो शुरू कर देते हैं, और इससे बहुत टेंशन होती है। बता रहा हूँ, बड़े बड़े गंदे दोस्त होते हैं वो, ठीक है, जो आपको फ़ोन करके पूछते हैं कि आपकी तैयारी कितनी हो गई। तो उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। उसके बाद जो बहुत ही बेसिक एक रीज़न हो सकता है आपकी एंग्जाइटी का, आपके स्ट्रेस का, या फोकस नहीं हो पा रहा है, डे ड्रीमिंग हो रही है, राइट, उसका एक रीज़न हो सकता है आपका रूटीन नहीं है, लैक ऑफ रूटीन, आपकी नींद पूरी नहीं हो रही है, राइट, पुअर स्लीप, हाँ जी, आप खा ढंग से नहीं रहे हो, हेल्दी नहीं खा रहे हो, राइट। इस टाइम पे क्या होता है, बस आप पढ़ रहे हो, स्नैक्स पड़े हुए हैं जो आपको दिख रहा है, है ना, फास्ट फूड्स वगैरह वो खाए जा रहे हो, खाए जा रहे हो, बैठे हो, कोई एक्सरसाइज कुछ ही नहीं है। अब क्या होता है, जनरली मैं बता रहा हूँ, एज अ स्टूडेंट जब मैं भी था तो मेरे दिमाग में क्या होता था कि यार एक्सरसाइज करना is a time waste, मेरे पास दिन में चौबीस घंटे हैं, मैक्सिमम छः घंटे सोऊंगा मैं, इससे ज़्यादा मैं सो नहीं सकता हूँ, अच्छा ठीक है। और उसके बाद आ, उसके बाद तो बस पढ़ना है मुझे, भाई बोर्ड से अगले दस दिन में क्या एक्सरसाइज कर रहे हो तुम, एक्सरसाइज बाद में कर लूँगा, बॉडी बाद में बना लूँगा, मेडिटेशन बाद में कर लूँगा, योगा बाद में कर लूँगा, ढंग का खाना बाद में खा लूँगा, लेकिन इस एक महीने तो मुझे टाइम बचाना है और पढ़ाई करनी है। बहुत बड़ी मिस्टेक है, ट्रस्ट मी, बहुत बड़ी मिस्टेक होती है ये, है ना, कि हमें लगता है कि एक्सरसाइज करना, एक्सरसाइज का मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप दो घंटे जिम जा रहे हो, नहीं, सिर्फ आधा घंटा वॉक पे चले जाना या कुछ स्पोर्ट्स खेल लेना या कुछ भी कर लेना जिससे आपकी फिजिकल जो फिटनेस है वो मेंटेन रहे, फिजिकल हेल्थ सही रहे। नहीं करता है कोई भी। होता क्या है दोस्त, मैं आपको सिंपल सी बात बताऊं, जो आपकी फिजिकल हेल्थ होती है ना, राइट, वो एक बहुत बड़ा रीज़न होता है कि आप फोकस कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। वो इफेक्ट करती है आपके थॉट प्रोसेस को, राइट, आपकी प्रिपरेशन को वो बहुत इफेक्ट करती है। तो अगर आपको ये लग रहा है कि आधा घंटा मैं एक्सरसाइज करूंगा तो टाइम वेस्ट है, वो सब चीज़ें हैं, आप हेल्दी नहीं खा रहे हो, बाहर से फटाफट मंगवा रहे हो, चिप्स चिप्स खाए जा रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक पिए जा रहे हैं, इन सबसे बेटा ये एक बहुत बड़ा रीज़न है, ठीक है। नींद पूरी नहीं कर रहे हैं, मैं बस चार घंटे सोऊंगा। और एक्चुअली में पता क्या होता है कि जो स्टूडेंट सिर्फ चार घंटे सो रहा है उसको वो बहुत ज़्यादा ग्लोरीफाई करता है कि भाई मैं तो सिर्फ चार घंटे सो रहा हूँ। अच्छी बात नहीं है तू चार घंटे सो रहा है तो, ठीक है। अगर आप चार घंटे सो रहे हो इसका मतलब आपका ये ढंग से काम नहीं कर रहा है। भाई अगर आप मोबाइल को चार्ज नहीं करोगे तो मोबाइल चलेगा क्या? नहीं। मोबाइल कब चलता है प्रॉपरली, कब चलता है बेटा? मोबाइल तब चलता है जब उसमें बैटरी हो, अगर बैटरी नहीं होती है तो आपको काफ़ी सारे एप्लीकेशंस बंद करने पड़ते हैं जो नहीं चलते, और फिर फ़ोन बंद हो जाता है। तो इसी तरीके से जब तक बॉडी चार्ज नहीं होगी, और बॉडी का चार्जर क्या है, ढंग से सोना, खाना, तो चार्ज ही नहीं करोगे तो काम कैसे करेगी बॉडी, बात समझ रहे हो? तो ये कुछ रीजंस हैं जो मुझे लगता है इस टाइम पे जिनके बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है, राइट। तो ये मैंने कुछ रीजंस डिस्कस करे हैं। अब आते हैं कि हमको करना क्या है। सर वो बताओ कि क्या करें। तो सबसे पहले सबसे पहले मैं एक चीज़ जो आपको बताना चाहता हूँ, the number one point is कि जो लैक ऑफ प्रिपरेशन की हमने बात करी है उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्त, आपने अब जितना भी पढ़ लिया ना उतना ही आप पढ़ सकते थे। सच बात तो ये है, आपने अभी तक जितना भी सिलेबस कवर किया है, हाँ, उतना ही कवर कर सकते थे। अब इसके बाद जो भी आपको करना है ना, वो क्या करना है, you have to focus on your strengths. मतलब मतलब जितना सिलेबस आप ऑलरेडी कवर कर चुके हो, अब बस आपको उसी को दोबारा करना है, उसी को बार बार करना है। अब क्या होगा, अगर आप कोई नया टॉपिक उठाओगे, वो आप पहली बार कर रहे होगे, ऑनेस्टली पहली बार करने का टाइम कहीं ना कहीं जा चुका है। अगर आपके पास दस दिन बचे हुए हैं, दस दिन बाद आपके एग्जाम्स हैं, है ना। जैसे मैं अकाउंट्स की बात करता हूँ तो अकाउंट्स का एग्जाम थर्टी फर्स्ट मार्च को है। कब? थर्टी फर्स्ट मार्च को, अभी डेढ़ महीने से भी ऊपर है। हाँ, बीच में काफ़ी सारे एग्जाम्स हैं, तो काफ़ी सारे टॉपिक्स आप भूलने के चांसेस हैं कि टॉपिक्स भूल जाओगे। हाँ, तो इसलिए ज़रूरी क्या है कि जो चीज़ें आपको ऑलरेडी आती हैं, जो चीज़ आप ऑलरेडी प्रिपेयर कर चुके हो, उसी को आपको रिवाइज करना है। इससे दो चीज़ें होंगी। पहला तो ये कि आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा बिल्ड होगा कि हाँ यार ये मेरे को आता है, है ना। आई मैं ये ऐसी होप कर रहा हूँ, मैं ऐसी आशा कर रहा हूँ कि बहुत सारा सिलेबस नहीं होगा जो आपने कवर नहीं कर रखा है। <laughs> पता चले कि भाई फिफ्टी परसेंट सिलेबस कवर ही नहीं है, तो सर हम क्या फिफ्टी परसेंट छोड़ दें? बेटा ऐसी सिचुएशन तो होनी ही नहीं चाहिए, पहली बात तो, राइट। मतलब मैं बात कर रहा हूँ टेन फिफ्टीन परसेंट की, कि अगर एक आधा चैप्टर ऐसा है जो आपने नहीं कर रखा है, जिससे आपको डर लगता है कि यार नहीं ये ये मुझे नहीं करना, मुझसे नहीं हो रहा है, आपने पहले कोशिश करी लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा था, तो बेटा अब वो टाइम आ गया कि उसको साइड कर देने का। क्योंकि अगर आपको पहले समझ में नहीं आ रहा था, इस टाइम पे उसको समझना तो और भी मुश्किल है, जब एक्चुअली में फोकस करना ही मुश्किल हो रहा है टेंशन की वजह से, राइट। तो मैं आपको क्या बोल रहा हूँ कि जो आपने पहले कर रखा है, जो आपकी स्ट्रेंथ है, कि जो जो चीज़ आपको पहले समझ में आ गई थी, ऐसा ना हो कि वो भी आप भूलना शुरू कर दो, वो भी आप भूल जाओ, तो कोशिश करो कि उसी को दोबारा कर लो। तो अपनी स्ट्रेंथ पे फोकस करेंगे, जो वीकनेस रह गई है, जो टॉपिक्स आपको समझ में नहीं आ रहे, टाइम आ चुका है उसको साइड कर देने का, क्योंकि पहले समझ में नहीं आया तो अब समझना बहुत मुश्किल है। लेकिन अगर कोई ऐसा चैप्टर है कि जैसे आपने कवर नहीं कर रखा था, आपने कवर नहीं कर रखा, लेकिन मुश्किल नहीं है, टाइम की वजह से आपने कवर नहीं किया था, तो उसको आप कवर कर सकते हो, वीडियो से कवर कर सकते हो, कहीं से भी कवर कर सकते हो, उसको कवर कर सकते हो। लेकिन मेरा आपसे कहने का मतलब ये है कि जो जो चीज़ें आपको ऑलरेडी आती हैं, अब उन पे फोकस करने का टाइम आ गया है।
क्योंकि भाई सारा गेम ना कॉन्फिडेंस का है। जैसे मैंने बोला कि लैक ऑफ प्रिपरेशन मतलब कि आपने पढ़ रखा है लेकिन फिर भी ऐसा लगता है कि भूल रहे हो, है ना। तो इससे बेटर क्या होगा कि जो चीज़ आपने पढ़ रखी है उसी को बार बार एक बार देखते रहो। जब आपको ये लगेगा कि हाँ यार हाँ ये सब मैंने कर रखा है, ये सब नो, तो आपको क्या करना है, आपको हमेशा जब भी आपको ये फीलिंग आए कि यार मेरी तैयारी नहीं है, मैंने कुछ किया नहीं है, कई बार ऐसा हो जाता है कि आप सैम्पल पेपर्स कर रहे हो और कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया कि जो शायद आपसे नहीं हुआ है, तो कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस डाउन होता है कि यार ये क्वेश्चन नहीं हुआ। तो जब भी आपको ऐसा हो रहा ना, क्या करो, आराम से बैठो, एक डीप ब्रेथ लो और सोचो कि यार जो जो मैं अकाउंट्स में बुक्स कवर कर सकता था, जो जो मेरे पास मटेरियल था, क्या वो मैंने कवर किया है। कोई भी एक बुक की बात करते हैं, let's say आप टी एस कवर कर रहे थे या डी के, दोनों बुक की मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। क्या आपने दोनों में से कोई भी एक बुक कवर कर ली है? आराम से सोचो। अगर आपका आंसर है येस, टिक मार लो कि हाँ भाई मैं टी एस कर चुका हूँ, बिल्कुल कर चुका हूँ। क्या मेरे कॉन्सेप्ट्स, मैंने कॉन्सेप्ट्स पे ध्यान दिया है? क्या मैंने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी है? हाँ मैंने करी है। क्या मैं सैम्पल पेपर्स कर रहा हूँ? हाँ मैं कर रहा हूँ। इससे क्या होगा, जब आप अपने माइंड को बोलोगे कि भाई जो जो मेरे पास था वो तो मैं कर चुका हूँ, तो कैसे लैक ऑफ प्रिपरेशन भाई? नहीं, इसी को बोलना है जो बोलना है, यही आपको पागल बनाता है भाई। बात तो यही है कि भाई यहीं से तो इंस्ट्रक्शन आ रहे हैं कि नहीं तेरी तैयारी नहीं है। अरे है तैयारी, क्यों नहीं है तैयारी? बात समझ रहे हो? तो जो जो चीज़ें आपने करी है ना उसको एक बार आप बोलते रहो कि हाँ भाई मैंने ये भी कर लिया, मैंने ये भी कर लिया, तो कर तो लिया सब, काहे की टेंशन। बात समझ रहे हो? कई बार ऐसा हो सकता है, ठीक है, कई बार ऐसा होगा कि कोई क्वेश्चन आपको नया दिख गया, तो दोस्त नया क्वेश्चन तो दिख सकता है। ऐसा नहीं है कि जो भी ब्रह्मांड में जितने अकाउंट्स के क्वेश्चन है वो सब कर लिया आपने, नहीं ना। तो कुछ क्वेश्चन आपको दिख सकते हैं, बिल्कुल दिख सकते हैं, तो आप उसको उस टाइम कर लो, बात खत्म हो जाएगी। बस आपको ये बोलना है कि यही नया क्वेश्चन था और नए क्वेश्चन नहीं है, और तो मैं सब कवर कर चुका हूँ। ये सुनो। उसके बाद सेकंड पॉइंट आपका क्या आता है सर? कंपैरिजन। कंपैरिजन, अरे भाई बहुत गंदी बीमारी है, ठीक है। अब कंपैरिजन से सर कैसे डील करें, तो सबसे पहले तो आप एक बात हमेशा ध्यान रखना कि भाई जिसको जिससे भी आप कंपेयर कर रहे हो, जिससे भी आप कंपेयर कर रहे हो ना, हमेशा कोई ना कोई आपसे बेटर होगा ही होगा। सर मतलब मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल दूं, ठीक है। एक स्टोरी मुझे एकदम से याद आई है कि एक ना कॉमर्स का ओलंपियाड होता है, इंटरनेशनल कॉमर्स ओलंपियाड, है ना। I think आप अभी भी होता है या नहीं होता पता नहीं, इंटरनेशनल कॉमर्स ओलंपियाड होता है। तो उस टाइम पे इंटरनेशनल कॉमर्स ओलंपियाड हुआ था, I guess twelfth class में हुआ था। और तो उसमें क्या हुआ था, उसमें स्कूल रैंक्स आती थी कि जिसने भी स्कूल में टॉप किया है, और मेरी स्कूल रैंक वन थी, तो मतलब मुझे एक बहुत सुंदर सी ट्रॉफी मिली थी, ठीक है, और मैं बहुत खुश था ऑफकोर्स, क्योंकि सबसे आगे आए हैं तो खुशी तो हुई। लेकिन जब मुझे वो एक मार्कशीट मिली, उसमें लिखा हुआ था कि यार आपकी रैंक ये है, नेशनल जो टॉपर है उसकी उसके परसेंटेज इतनी थी, इंटरनेशनल टॉपर की परसेंटेज उस, इतनी थी। जब दोस्त मैंने वो देखा तो मुझे पता चला कि जो नेशनल टॉपर था उसकी I think point two percent या पॉइंट फोर परसेंट ज़्यादा थी, जो इंटरनेशनल टॉपर था उसकी पॉइंट नाइन परसेंट या पॉइंट एट परसेंट ज़्यादा थी।
जब मुझे ये पता चला ना, मुझे बहुत बुरा लगा कि यार काश दो नंबर और आ जाते, काश पॉइंट टू परसेंट और होता तो मैं नेशनल टॉपर होता। और मज़े की बात पता क्या है, अगर मैं नेशनल टॉपर होता तो मैं कंपेयर कर रहा होता किससे, जिसने इंटरनेशनल टॉप किया है। और ध्यान रखना एक बात कि जो ये कंपैरिजन का लूप है ना, ये कभी ख़त्म नहीं होगा। अगर आप अभी अपने स्कूल में हो, ठीक है, और आपके किसी दोस्त के नंबर ज़्यादा आए हैं, आप उससे कंपेयर कर रहे हो, या सुनो, let's say आपके अपने स्कूल में आपने टॉप किया है, फिर पता क्या करोगे आप, आप अपने डिस्ट्रिक्ट टॉपर से कंपेयर करोगे, यार काश मैं डिस्ट्रिक्ट टॉपर होता। अगर आप डिस्ट्रिक्ट टॉपर होते तो फिर आप कंपेयर करते काश मैं स्टेट का टॉपर होता, या उसके बाद आप देखते काश मैं नेशनल टॉपर होता। तो ये लूप कभी ख़त्म नहीं होगा। कोई भी एक इंसान हर एस्पेक्ट में अच्छा हो ही नहीं सकता है। अगर आप एकेडमिकली अच्छे हो, मैं आपको सिंपल से एग्जांपल देता हूँ, let's say अगर कोई एकेडमिकली अच्छा है तो आपको क्या लगता है कि वो बहुत खुश होगा? नहीं। Let's say कोई डांस कॉम्पिटिशन आया और किसी ने क्लास में वो डांस कंपटीशन जीत लिया, लेकिन उसको डांस करना नहीं आता, वो उस बात को लेकर परेशान हो जाएगा कि यार मेरे को डांस करना नहीं आता, ये जीत गया, मैं क्यों नहीं जीता। किसी को डिबेट में, कोई डिबेट में बहुत अच्छा है, तो किसी ना किसी एस्पेक्ट में हर कोई आपसे क्या होगा सर, एक कदम आगे होगा, आपसे बेटर कोई ना कोई होगा। तो ये कंपैरिजन अगर आप करना नहीं छोड़ोगे, आप हमेशा ही अपसेट रहोगे, आप कभी भी नंबर वन पे हो ही नहीं सकते इन ऑल the aspects. बात समझ में आ रही है? और पता है क्या है, मजे की बात यह है कि हम हमेशा अपना कंपैरिजन अपने बेटर वालों से करते हैं कि जिसके बेटर मार्क्स आए हैं, जो मुझसे बेटर गुड लुकिंग है, है ना, या जो बेटर कम्युनिकेट कर सकता है, कुछ भी, है ना, बेटर डांस कर सकता है, मुझसे ज़्यादा अच्छा गाना गाता है। लेकिन कभी ये सोचना कि आपके नीचे भी बहुत भीड़ होती है, आपके नीचे भी बहुत लोग हैं, कभी उसके लिए आपने ग्रेटिट्यूड फील किया है कि यार मेरे पास बहुत लोगों से बहुत ज़्यादा है? नहीं ना, क्योंकि हम तो हमेशा क्या कर रहे हैं, हमेशा अपने ऊपर वाले से कंपेयर कर रहे हैं। और ट्रस्ट मी, जब तक आप ये कंपैरिजन नहीं छोड़ोगे ना, तब तक आप कभी सेटिस्फाइड फील नहीं करोगे। यार सबकी अपनी जर्नी है। थ्री इडियट्स में थ्री इडियट्स में जो डायलॉग था, ठीक है, जब फर्स्ट ईयर के मार्क्स आए थे I guess, right, तो हुआ क्या था, यही डायलॉग आया था कि यार दोस्त जब टॉप करता है तो और बुरा लगता है। लेकिन मुझे एक बात बताओ, जब मूवी की एंडिंग हुई, जब मूवी की एंडिंग हुई, सब अपने अपने करियर में सेट हो चुके थे। हाँ सर, जब राजू और फरहान को पता चला था कि भाई जो उनका रांचो दोस्त है वो बहुत बड़ा साइंटिस्ट है, बहुत सक्सेसफुल है, इतने पेटेंट्स हैं, ये सुनो, तो बेटा वो खुश थे या नाराज थे? याद करो वो सीन, उसके बारे में किसी ने सोचा नहीं। आप खुद सोचो कि भाई जब उनको पता चला कि उनका दोस्त कितना बड़ा कितना बड़ा साइंटिस्ट है, स्कूल चला रहा है, कितना मस्त काम कर रहा है, तो वो एक्चुअली में खुश थे ना। उस टाइम तो उन्होंने कंपैरिजन नहीं किया। क्यों? क्योंकि भाई सबकी अपनी अपनी जर्नी थी, सब अपनी अपनी जर्नी में कुछ ना कुछ कर रहे थे, लाइफ में कुछ ना कुछ कर रहे थे, खुश थे।
यस नो, बात समझ में आई? उस टाइम क्यों नहीं बोला उन्होंने अरे यार ये तो बहुत बड़ा साइंटिस्ट है, कितने पैसे कमा रहा है, कितना खुश है? ऐसा तो नहीं हुआ, सारे ही खुश थे उस टाइम पे जितने भी उसके दोस्त थे। हाँ, तो इसका मतलब क्या है कि लाइफ में यार आप कुछ ना कुछ तो कर लोगे। अपने आप को बस यही बोलना है कि यार कुछ भी हो मैं कुछ ना कुछ तो लाइफ में कर लूँगा। अगर मैं मेहनत करूँगा, मैं ढंग से हर एग्जाम्स की या किसी भी फील्ड में ढंग से मेहनत करूँगा तो मैं लाइफ में कुछ ना कुछ कर लूँगा। लेकिन कंपैरिजन के लूप में मुझे कभी भी नहीं फंसना है, ठीक है, क्योंकि कंपैरिजन का लूप नेवर एंडिंग है, कभी खत्म नहीं हो सकता है, कभी भी खत्म नहीं हो सकता है। यस नो, तो कोशिश करेंगे किसी से कंपेयर नहीं करना, किसकी कितनी तैयारी हो चुकी है, किसकी कितनी तैयारी नहीं हुई है, किसके कितने मार्क्स आ रहे हैं, कुछ नहीं फर्क पड़ता है यार। उसकी तैयारी से मेरी तैयारी कैसे इफेक्ट हो रही है? अगर उसने एक चैप्टर ज़्यादा कर लिया तो वो उसकी मेहनत है, मैंने अगर एक चैप्टर कम किया तो कोई बात नहीं। अगर उसके पाँच नंबर ज़्यादा आ रहे हैं तो उसके पाँच नंबर ज़्यादा आने से मेरे नंबर थोड़ी कम हो रहे हैं। भाई मैंने जितनी मेहनत करी है, मैंने जितने एफर्ट्स डाले हैं, मुझे उतना ही रिजल्ट मिलने वाला है ना। तो कंपेयर करके फ़ायदा क्या होने वाला है? कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है। ये सुनो, तो कोशिश करेंगे कंपैरिजन के लूप में नहीं फंसेंगे, बहुत दिक्कत वाली बात होती है। उसके बाद एक पॉइंट आता है, सर एक्सपेक्टेशंस का बताओ, एक्सपेक्टेशंस का क्या करें? <laughs> देखो अब बात यह है, एक बार ना आराम से बैठ के सोचेंगे कि यार मेरी टीचर्स की मुझसे एक्सपेक्टेशन है कि मैं बहुत अच्छा स्कोर करूंगा और वही सोच के मैं टेंशन ले रहा हूँ। मेरी जो आसपास आस पड़ोस के जो नेबर्स हैं उन उनकी बहुत एक्सपेक्टेशंस हैं, मेरे दोस्तों की बहुत एक्सपेक्टेशंस हैं, मेरे कोचिंग वाले ट्यूशन्स की, जो कोचिंग ट्यूशन्स मैं ले रहा हूँ, राइट, कि कोई भी और लोग जिनकी मेरी एक्सपेक्टेशंस हैं, मेरे पेरेंट्स की बहुत एक्सपेक्टेशंस हैं, और यही सोच के मुझे डर लग रहा है। मुझे एक बात बताओ, अगर आपके टीचर्स ने, आपके नेबर्स ने आपसे एक्सपेक्टेशन लगा रखी है और आप वो एक्सपेक्टेशन पूरा नहीं कर पा रहे हो, तो यार आप क्यों बुरा फील कर रहे हो? उनकी एक्सपेक्टेशन थी ना, उन्होंने एक्सपेक्टेशन लगा रखी है ना। ये सुनो भाई, उनकी गलती है, उन्होंने आपसे एक्सपेक्ट क्यों किया? यार मैं दुनिया की एक्सपेक्टेशन पूरी करने के लिए थोड़ी जीवन लिया है मैंने। अरे मैं इस जिंदगी में क्या दुनिया की एक्सपेक्टेशन पूरी करने के लिए आया हूँ कि नहीं भाई इतने सारे लोगों की मुझसे एक्सपेक्टेशन है, अगर मेरे मार्क्स नहीं आए, मैंने उन्हें let down कर दिया तो यार मैं तो बहुत ही बेकार इंसान हूँ। क्यों? अरे मैं मैं उनकी एक्सपेक्टेशन मैं क्यों बुरी करूँ? उनकी गलती है कि वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। मैं उसके लिए खुद बर्डन फील नहीं कर सकता हूँ। मेरे साथ ट्वेल्थ में एग्जैक्टली सेम हुआ है, क्योंकि मैं पढ़ाई में बहुत अच्छा था, मेरी टीचर्स की मुझसे बहुत एक्सपेक्टेशन थी, बहुत ज़्यादा, आस पड़ोस के लोगों की मुझसे बहुत एक्सपेक्टेशन थी, ये तो कुछ करेगा भाई, ये स्कूल टॉप करेगा। स्कूल्स की तो अलग ही एक्सपेक्टेशन थी, मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। दोस्तों को भी था कि हाँ भाई ये तो नंबर लेकर आएगा, लेकिन मेरे उतने मार्क्स नहीं आए जितने बाकी सब लोगों ने एक्सपेक्ट किए थे। मेरा इंग्लिश का पहला पेपर ही खराब हुआ था। बिजनेस स्टडीज़ में मुझे अभी तक याद है, मैंने एक क्वेश्चन गलत कर दिया था, डेलीगेशन की जगह मैं डिसेंट्रलाइजेशन लिख कर आया था, वो नंबर कट गए थे मेरे।
मेरा कोई भी एग्जाम एज पर एक्सपेक्टेशन गया ही नहीं था, नहीं गया था। और उस बात से मैं बहुत हर्ट था, बहुत ज़्यादा हर्ट था। लेकिन इवेंचुअली काफ़ी टाइम बाद रियलाइज़ हो जाता है कि यार उनकी एक्सपेक्टेशन से मैं हर्ट हूँ। अगर फॉर एग्जांपल मेरे पचानवे परसेंट मार्क्स आए हैं, हाँ, तो क्या पचानवे परसेंट मार्क्स ठीक है? हाँ ठीक है। उससे मेरी लाइफ पे कोई इंपैक्ट पड़ रहा है क्या आज की डेट में? अगर मेरे वहाँ पे पचानवे की जगह चौरानवे भी आ जाते तो क्या आज मेरे लाइफ पे कोई इंपैक्ट पड़ रहा था? नहीं, नहीं पड़ रहा था। और अगर पड़ भी रहा था तो भाई मेरी लाइफ है ना, उनकी लाइफ जाए भाड़ में। <laughs> सिंपल सी बात है यार। मैं सच बता रहा हूँ आपको, इतने सारे स्टूडेंट्स के मेरे पास मैसेज आता है कि सर मुझे बहुत डर लग रहा है, बहुत एक्सपेक्टेशंस है, मेरे पेरेंट्स की बहुत एक्सपेक्टेशंस है। देखो जो पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशंस है ना, वो मुझे फिर भी समझ में आती है, ठीक है, वो समझ में आती है। और मैं हमेशा बच्चों को एक सिंपल सी सजेशन देता हूँ कि लाइफ में प्रूडेंस कॉन्सेप्ट लगाकर चलेंगे, और ये प्रूडेंस कॉन्सेप्ट आपको अपने टीचर से कम्युनिकेट, अपने पेरेंट्स से कम्युनिकेट करना है। टीचर्स तो छोड़ दो, कोई बात नहीं, पेरेंट्स से कम्युनिकेट तो आपको करना ही करना है। सर प्रूडेंस कॉन्सेप्ट कैसे? मैं जब भी एग्जाम देकर आता था, मैं हमेशा कोशिश करता था कि मैं उनको बता दूं कि मेरा एग्जाम बहुत अच्छा नहीं हुआ है, मुझसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत लगाओ, ठीक है, बिल्कुल एक्सपेक्टेशन मत लगाओ, मेरा एग्जाम बेशक अच्छा हुआ हो, लेकिन मैं हमेशा ये कोशिश करता था कि यार वो मुझसे ज़्यादा एक्सपेक्ट ना करें। क्योंकि क्या होता है, अगर वो मुझसे ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे हैं और फिर मैं एज पर एक्सपेक्टेशन मार्क्स नहीं लेकर आया, वो भी नाराज़ होंगे, वो भी अपसेट होंगे, और उनको देख के मैं भी अपसेट होऊंगा। तो बेटर क्या है? बेटर ये है कि अपने पेरेंट्स से कम्युनिकेट करना बहुत ज़रूरी है। देखो बाकी सबको आप नहीं समझा सकते, सच बात तो ये है, और बाकी सबका कहीं ना कहीं खुद का इंटरेस्ट भी होता है, ये बात भी सच है, ठीक है। आपने किसी और के एक्सपेक्टेशंस का ठेका नहीं लिया हुआ है, आपको सिर्फ अपने पेरेंट्स से कम्युनिकेट करने की ज़रूरत है कि देखो यार मैंने मेहनत करी है, लेकिन उन तीन घंटे में क्या होने वाला है मुझे नहीं पता। बहुत ही सिंपल सी बात है यार, कभी भी कैलकुलेशन मिस्टेक हो सकती है, कभी भी कोई सिली मिस्टेक हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, एग्जाम है, हाँ या ना, कोई भी क्वेश्चन उस टाइम पे गलत हो सकता है, डेफिनेटली हो सकता है, राइट। तो पहले से उनसे कम्युनिकेट कर लो कि यार मुझसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करो, हाँ मैंने तैयारी करी है, मैंने अपनी तरफ से मेहनत करी है, राइट। और ट्रस्ट मी आपके पेरेंट्स समझेंगे इस बात को, ठीक है। वो ऐसा थोड़ी बोलेंगे नहीं तेरे को नाइन्टी नाइन परसेंट लेकर आने हैं, नहीं। पता क्या प्रॉब्लम यह है कि हम कम्युनिकेट नहीं करते हैं, हम बात ही नहीं करते हैं। आप उनसे बैठ के बात तो करिए कि यार आप जो मुझसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं ना, उससे मैं बहुत ज़्यादा प्रेशर फील कर रहा हूँ, मैं बहुत ज़्यादा, मुझे एंग्जाइटी हो रही है, राइट। मैं मेहनत कर रहा हूँ, मैं डेफिनेटली प्रिपेयर कर रहा हूँ, लेकिन प्लीज़ इतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस मुझसे मत रखिए। अगर मेरे ट्वेल्थ में बोर्ड्स में मार्क्स अच्छे नहीं भी आते तब भी मैं लाइफ में कुछ ना कुछ करूँगा। सब लोग कुछ ना कुछ कर लेते हैं, ठीक है। जो निन्यानवे परसेंट वाले बच्चे हैं सिर्फ वही लाइफ में नहीं फोड़ रहे हैं भाई, सिर्फ वही खुश नहीं है, सबकी अपनी जर्नी है यार। और आज की डेट में ऑनलाइन की दुनिया में इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज है, सिर्फ ये एक अपॉर्चुनिटी नहीं है। मान के चलो कि ट्वेल्थ के बोर्ड्स एग्जाम एक सिर्फ एक अपॉर्चुनिटी है। क्या पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक ही अपॉर्चुनिटी आपकी ज़िंदगी में आने वाली है? नहीं ना। क्या आपकी किस्मत में सिर्फ एक एक अपॉर्चुनिटी आएगी? नहीं, दुनिया भर की आएगी। कुछ ना कुछ तो किसी ना किसी के साथ तो मैं कर लूँगा ना भाई, बात समझ रहे हो? तो पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशंस को आप डेफिनेटली डील कर सकते हो, बाकी सबके बारे में तो आपको सोचना ही नहीं है। सच बात तो ये है, जो मर्जी जो मर्जी सोच रहे हो, आपके स्कूल टीचर्स ठीक है, स्कूल टीचर्स आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वो उनकी गलती है। वो आपसे क्यों एक्सपेक्ट कर रहे हैं? क्योंकि उनको पता है कि आप अच्छे मार्क्स ला सकते हो। लेकिन भाई मैं उसकी वजह से मैं टेंशन लूं बेकार में, मैं मैं ही फोकस नहीं कर पा रहा हूं, मैं यही सोच रहा हूं कि अगर मेरे मार्क्स नहीं आए तो वो टीचर बहुत नाराज हो जाएगी, वो नाराज हो जाएगी, वो उनकी गलती है भाई। क्यों कर रहे हो मुझसे इतना एक्सपेक्ट? मत करो, मेहनत कर रहा हूँ, रिजल्ट आएगा ठीक है। मैं सच बोलता हूँ, हमेशा मुझे फोकस करना होता है कंट्रोलेबल्स पे। एम एस धोनी ने ये बात बोली थी, धोनी ने क्या बात बोली है, ठीक है, मुझे धोनी की सारी बातें याद है। धोनी ने बोला है हमेशा सोचो किसके बारे में, जो कंट्रोलेबल्स है, जो मेरे हाथ में है। रिजल्ट कभी भी मेरे हाथ में नहीं होता है, जब वो मेरे हाथ में ही नहीं है, ठीक है, कि रिजल्ट क्या आने वाला है, क्या होगा क्या नहीं होगा, तो उसके बारे में सोच के मैं क्यों परेशान हो रहा हूँ आज। यार तीन महीने बाद, चार महीने बाद जो रिजल्ट आने वाला है, राइट, चार महीने फ्यूचर में जाके मैं एक अलग ही सिचुएशन को इमेजिन कर लेता हूँ। और हमारी पता है क्या है, हम जितने भी वर्स्ट सिनेरियोज हैं उनको सोच लेते हैं कि भाई ये हो जाएगा वो हो जाएगा। भाई उस टाइम जो होगा वो देखा जाएगा। और लाइफ में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो अनएक्सपेक्टेड होंगी, उसी को लाइफ बोलते हैं। अगर सब कुछ एज पर प्लानिंग चलने लग गया तो फिर सरप्राइज कहाँ से आएगा? लाइफ का जो सरप्राइज एलिमेंट है वो तो खत्म ही हो जाएगा ना। बात समझ रहे हो? तो इतनी एक्सपेक्टेशंस का बर्डन अपने सिर पे लेकर नहीं चलना है। आप आराम से मेहनत करो, आपसे जितनी मेहनत हो रही है, उसके बाद रिजल्ट जो भी आएगा ठीक है भाई, उतना ही आना था, राइट। अच्छा आएगा बहुत अच्छी बात है, कुछ ना कुछ उससे हो जाएगा। और अगर नहीं आएगा तो भाई कहीं और मेहनत करेंगे, कुछ और सोचेंगे, कुछ स्किल्स एक्वायर करेंगे, कुछ ना कुछ तो करेंगे ना लाइफ में। देखो अगर आप, मैं बार बार एक चीज़ बोल रहा हूँ, अगर आप ऑनेस्टी से मेहनत करते रहोगे तो लाइफ में कुछ ना कुछ तो करोगे। तो ये ट्वेल्थ के जो बोर्ड्स एग्जाम है वो लाइफ का एक छोटा सा पार्ट है, इत्तू सा पार्ट है वो तो बहुत बढ़िया लाइफ। एग्जाम्स तो आपने पहले भी बहुत दिए हैं भाई, टेंथ में भी तो एग्जाम्स दिए थे, फर्स्ट से लेकर टेंथ तक एग्जाम्स दे रहे हो, हाँ, तो ट्वेल्थ का भी नॉर्मल एग्जाम्स है। और अब तो कॉलेज के एडमिशन भी इसके बेसिस पे नहीं हो रहे <laughs> ये सुनो, तो जो थोड़ा सा एक एलिमेंट था इंपॉर्टेंस का वो भी खत्म हो चुका है। तो काहे की टेंशन ले रहे हो, कोई टेंशन लेने वाली बात ही नहीं है, राइट। भाई मेरा काम है मेहनत करना, कर लेंगे, रिजल्ट जो आएगा वो देखा जाएगा, राइट। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, देखो मुझे पता है ये वीडियो बहुत लंबी होने वाली है, ठीक है, क्योंकि मैं मेरे दिमाग में जितने पॉइंट्स हैं, कोई भी पॉइंट किसी को भी हेल्प कर सकता है, तो कोशिश करना कि थोड़ी देर सुन लो मुझे, है ना। सेशन खत्म होने वाला है, स्टार्टिंग से सुनते आ रहे हो, थोड़ी देर और सुन लो, ठीक है। इसके बाद जो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है सोशल मीडिया। क्या है सर सोशल मीडिया? अब सोशल मीडिया जो है ना दोस्त, वो आपको अवॉइड करना है। अवॉइड का मतलब है जितना हो सके बंद कर दो। इंस्टाग्राम तो आपके फ़ोन में होना ही नहीं चाहिए। इंस्टाग्राम में इतनी नेगेटिव एनर्जी है ना, मैं आपको बता नहीं सकता। आपका टाइम वेस्ट करेंगे, आपका दिमाग ख़राब करेंगे, आपकी एनर्जी कंज्यूम करेंगे, फोकस नहीं होगा। हटा दो उसको, तो ज़िंदगी से हटा दो अभी के लिए, ठीक है, एटलीस्ट एग्जाम्स तक के लिए तो हटा ही दो, ठीक है। फेसबुक तो आजकल I think कोई यूज़ नहीं करता, इंस्टाग्राम आपके लाइफ आपकी लाइफ में होना ही नहीं चाहिए। व्हाट्सएप अगर आपको लगता है कि इंपॉर्टेंट है डाउट्स लेने के लिए, इन सब चीज़ों के लिए, तो तो ठीक है, लेकिन अगर आपको लगता है कि यार नहीं, व्हाट्सएप पे भी आपको कुछ खास नहीं हो रहा है, आपको कुछ हेल्प नहीं मिल रही है, जितना कम यूज़ करोगे उतना अच्छा है। अब बात आती है यूट्यूब की। यूट्यूब पे मुझसे बहुत सारे बच्चों ने क्वेश्चन पूछा है कि सर यूट्यूब को कैसे हैंडल कर सकते हैं। तो दोस्त देखो, यूट्यूब पे आपको करना क्या है। अब प्रॉब्लम क्या है यूट्यूब की कि यूट्यूब पे यूट्यूब जिसने डिज़ाइन किया है वो तो यही चाहता है ना कि आप जितना ज़्यादा कंटेंट कंज्यूम करो उतना अच्छा है, लेकिन आपको यूट्यूब पे सिर्फ सेलेक्टिव कंटेंट ही कंज्यूम करना है। सर सेलेक्टिव कंटेंट का मतलब क्या है कि अगर आपको let's say आप यूट्यूब से पढ़ रहे हो, हाँ किसी एक टीचर से पढ़ रहे हो, अच्छा ठीक है, let's say accounts अगर आप मुझसे पढ़ रहे हो, हाँ, तो अगर आपको मेरी वीडियोस देखनी है तो वीडियोस को डाउनलोड करके रखो और ऑफलाइन मोड पे देखोगे, क्योंकि जब आप ऑनलाइन मोड पे देखते हो सजेस्टेड वीडियोस आती हैं, आपको एक बहुत ही बढ़िया सी वीडियो दिख जाएगी, how to score eighty on eighty, है ना, फुल मार्क्स कैसे लेकर आए, अगले दस दिन में आपका हंड्रेड परसेंट सिलेबस कैसे कवर करें। भाई सबका काम क्या है, वीडियोस बनाना, है ना। वो तो चाहते हैं कि आप उनकी वीडियोस देखो। मैं भी वीडियो क्यों बना रहा हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप मेरी वीडियो देखो। यस और नो? तो हम तो अपना काम कर रहे हैं, लेकिन आपको सेलेक्टिवली चूज करना है कि आपको क्या कंटेंट कंज्यूम करना है। बात समझ रहे हो? अगर अरे बहुत सारे बच्चे मैंने ऐसे देखे हैं दुनिया भर के टीचर्स के वीडियोस देखते हैं। मैं उनसे पूछता हूँ बिजनेस स्टडीज कहाँ से पढ़ रहे हो, मेरे को तीन टीचर का नाम गिनवा देंगे वो। अकाउंट्स कहाँ से पढ़ रहे हो, पांच टीचर का नाम गिनवा देंगे वो। भाई साहब एक सब्जेक्ट एक टीचर से पढ़ रहे हो कृपया करके, हाँ या ना, राइट। और जिन टीचर से आप पढ़ रहे हो बस उन्हीं का कंटेंट देखना है, हाँ जी, और वो भी कौन सा कंटेंट देखना है जो इंपॉर्टेंट है। अगर फॉर एग्जाम्पल आपका कैश फ्लो हो चुका है और अगर कोई टीचर कैश फ्लो की वीडियोस डाल रहा है तो छोड़ो उसको, क्यों देख रहे हो भाई। यूट्यूब पे बहुत टाइम बहुत टाइम वेस्ट होता है आपका। इंस्टाग्राम तो इंस्टाग्राम तो वैसे ही बेकार में बदनाम है, ठीक है। यूट्यूब आपका मेन टाइम वेस्ट कर रहा है, हाँ जी, ठीक है। और आपको लगता है कि भाई यूट्यूब पे तो मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, अरे ज़रूर पढ़ाई कर रहे हो। तो जो वीडियोस आपको देखनी है आपको ऑनलाइन मोड पे देखनी ही नहीं है। जिन टीचर्स को आपने देखना है उनको सब्सक्राइब करके वो घंटी बजा दो, ठीक है। नोटिफिकेशन आएगी, नोटिफिकेशन आई, वीडियो को डाउनलोड किया, जब टाइम मिलेगा ऑफलाइन मोड पे देखूंगा। क्योंकि जब आप ऑनलाइन मोड पे देखोगे तो आपकी फीड भरी होगी वीडियो से, और थंबनेल बनाने में तो आजकल लोग एक्सपर्ट है बेटा, आप क्लिक करोगे उसको हंड्रेड परसेंट क्लिक करोगे। बात समझ में आ रही है? तो कोशिश करेंगे। आपने इस वीडियो को क्लिक क्यों किया है? क्योंकि मैंने कुछ ना कुछ तो बढ़िया थंबनेल बनाया होगा, अभी तक मैंने बनाया नहीं है, बनाऊंगा कुछ तो बढ़िया सा ही, है ना, टाइटल लिखूंगा बढ़िया सा, हाँ तभी क्लिक किया है ना, ऑफकोर्स। ऐसे आपको और भी वीडियोस मिलेगी, मे बी सारी वीडियोस आपके लिए यूजफुल ना हो, ये तो डेफिनेटली होगी, टेंशन मत लो। इस वीडियो पे आपने सही क्लिक किया है, <laughs> राइट, ठीक है। लेकिन आपको चूज करना है, आपको चूज करना है कि आपको कौन सा कंटेंट कंज्यूम करना है, और इस टाइम पे कोशिश करो कि सिर्फ वही कंटेंट कंज्यूम करो जो आपकी प्रिपरेशन में आपको हेल्प कर रहा है। सोशल मीडिया से दूर रहेंगे, हाँ, क्योंकि नेगेटिव एनर्जी मिलती है बहुत ज़्यादा। उसके बाद सर अपने आसपास सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव लोगों से ही आपको इंटरैक्ट करना है। बड़ा इंपॉर्टेंट है लेकिन बड़ा मुश्किल है।
ठीक है। अब वो टाइम आ गया है कुछ अपने करीबी दोस्तों को अलविदा कहने का। सर कैसी बातें कर रहे हो आप, मेरा कहने का मतलब है कुछ दिनों के लिए अलविदा कहने का, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है, कुछ दोस्तों की ना यार आदत खराब होती है, बेशक आपके वो कितने भी क्लोज फ्रेंड हो, आदत खराब क्या होती है कि आपको फ़ोन करेंगे और अपना दुखड़ा गाना शुरू कर देंगे कि यार मुझसे नहीं पढ़ा जा रहा है, ठीक है, मुझे बहुत डर लग रहा है, पेट में गुदगुदी हो रही है, मुझसे मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, हाँ एग्जाम में पास होऊंगा नहीं होऊंगा, बहुत टेंशन हो रही है यार, पेरेंट्स को क्या जवाब दूंगा, पेरेंट्स घर से बाहर निकाल देंगे, ये वो फलाना ढिंगाना बहुत कुछ। अनफॉर्चुनेटली मुझे कहना पड़ेगा ये कि कोशिश करो कि ऐसे दोस्तों से अब आपको दूर रहना है, ठीक है। बहुत ही सेल्फिश बात है कि यार उसको आपकी हेल्प, आपको सोच रहे हो कि सर उसको मेरी हेल्प की ज़रूरत है और मतलब मैं हेल्प नहीं कर रहा। बेटा पहले जब तक आप अपनी हेल्प नहीं कर पाओगे ना तो उसकी तो बिल्कुल नहीं कर पाओगे। नेगेटिव एनर्जी जो है ना, नेगेटिव एनर्जी बहुत तेज़ी से स्प्रेड होती है, ठीक है। वो टेंशन में है, आप टेंशन में नहीं हो, लेकिन अगर आप दोनों मिल गए, मतलब दोनों ने बात कर ली, दोनों ही परेशान रहोगे। ये बात तो सही है, आप उसकी हेल्प तो पता नहीं कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, और उसकी हेल्प आप क्या ही कर लोगे, क्या कैसे हेल्प कर लोगे। तैयारी उसको करनी है, हाँ जी तैयारी उसको करनी है <laughs> ये सुनो, तो अगर वो बोल रहा है कि मुझको नहीं समझ में आ रहा क्या करूँ क्या करूँ, ठीक है भाई, अगर आपको ज़्यादा लग रहा है कि बच्चा परेशान है, दोस्त परेशान है, समझा दिया, नहीं समझ रहा, दूर रहो। और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि इस टाइम पे ये बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ही ज़्यादा होता है, मैंने भी एक्सपीरियंस किया है, सब एक्सपीरियंस करते हैं। तो कोशिश करेंगे जितना ज़्यादा आप इन सब चीज़ों से दूर रहोगे, फ़ोन बंद कर दो, है ना, आपको गिल्ट फील भी नहीं होगा कि यार मेरे दोस्त का फ़ोन आ रहा है मैं फ़ोन नहीं उठा रहा, गिल्ट फील नहीं होगा ना। फ़ोन बंद कर दो, क्या दो मैं सबसे दूर रहने वाला हूँ एटलीस्ट मैं एग्जाम्स तक, ठीक है। आराम से बाहर वॉक पे जाओ, जो दोस्त आपको लगता है मोटिवेट करेंगे, कुछ ना कुछ दोस्त होते हैं, है ना, जो पॉजिटिविटी स्प्रेड करते हैं, राइट, आपसे अच्छी अच्छी बातें करेंगे, आपको मोटिवेट करेंगे, आपको कभी भी डाउन फील नहीं कराएंगे, उनसे आप ज़रूर बात करिएगा, ज़रूर बात करें उनसे, कोई दिक्कत नहीं है। अपने पेरेंट्स से बात करो, किसी से बात करो, राइट, वॉक पे चले जाओ, गाने सुनो, कुछ भी करो, लेकिन कोशिश करो कि नेगेटिव एनर्जी हमारी बॉडी में ना आए, क्योंकि जब नेगेटिव एनर्जी फ्लो होती है, टेंशन ज़्यादा हो जाती है, स्ट्रेस होता है, इनसे दूर रहो, ठीक है। मैं बार बार एक बात बोलता हूँ कि ये जितना आपका चार्ज रहेगा उतना एफिशिएंटली काम करेगा। और इसको चार्ज करने के सर लास्ट बात मैं आपको बोलूँगा, ज़्यादा टाइम आपका नहीं ले रहा, इसको चार्ज कैसे करना है, आप ढंग से सोना शुरू कर दो भाई, आपको अपना स्लीप पैटर्न पता होना चाहिए, ठीक है। और पता है ढंग से सोने का मतलब जो क्वालिटी ऑफ स्लीप है ना, मतलब जब आपको पता है कि बारह बजे सोना है तो बारह बजे सो जाओ यार, ठीक है। बेकार में दो घंटे और पढ़ोगे एफिशिएंसी नहीं मिलने वाली आपको। जब आपका एक जो स्लीप क्लॉक है, जो स्लीप आपका साइकिल है, वो एक तरीके से डिज़ाइन हो जाता है कि आपको इस टाइम सोना है, आपको बॉडी को पता है कि इस टाइम सोना है। अगर आप उस टाइम सो नहीं रहे हो और पढ़ रहे हो, नहीं आएगी एफिशिएंसी, जितना मर्जी आप ट्राई कर लो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बारह बजे सोता हूँ, अगर किसी दिन मैं बारह से ज़्यादा काम करना चालू कर दूँ ना, दो बजे तक काम कर रहा हूँ, तो बारह से दो की एफिशिएंसी मेरी ऑलमोस्ट खत्म हो जाती है। वो बेकार का बैठा रहा हूँ मैं अपने आप को खुश करने के लिए कि मैंने दो बजे तक काम किया है, कुछ काम नहीं होता है वो, ठीक है। रूटीन होना चाहिए आपका प्रॉपर। आप अपने डेली के टास्क डिज़ाइन करके चलो, और जब आप वो डेली के टास्क पूरे करोगे आपको अच्छे से नींद आएगी कि हाँ आज कुछ तो किया है, है ना, आज कुछ तो मज़ा आया है, राइट। अपने दिन में थोड़े थोड़े ब्रेक्स आप ले सकते हो। ब्रेक्स में कोशिश करो कि फ़ोन कम यूज़ करो, बाहर चले जाओ, फिजिकल एक्सरसाइज प्लीज़ आधा घंटा निकालो, सुबह जाओ, वॉक पे चले जाओ, कुछ खेलना है कुछ खेल लो, ठीक है। ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन इनसे आपका क्या होगा, इनसे जो थोड़ी टेंशन आपको बिल्ड हो रही है वो आप थोड़ा कंट्रोल कर पाओगे। बात समझ रहे हो कि यार जो स्ट्रेस हो रहा है या कुछ भी जो आपके कुछ भी आपको फियर है, एग्जाम फोबिया होता है, वो थोड़ा सा कंट्रोल हो जाएगा। देखो ख़त्म तो मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि ख़त्म हो जाएगा, ख़त्म होना तो सुपर पावर है कि ख़त्म ही हो जाए, टेंशन नहीं हो रही है। जिसको टेंशन नहीं हो रही है ना बेटा, दिक्कत है <laughs> उनमें दिक्कत हो जाती है कि भाई ये टेंशन नहीं ले रहा है यार, इसको मतलब देखो आपने मेहनत करी है तो टेंशन तो हो ही जाती है, राइट। लेकिन उसको कोशिश करना है कि हमारी प्रिपरेशन पे इफेक्ट ना करे, बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है, राइट। तो कई कई ऐसे होते हैं जो डिप्रेशन वर्ड बहुत ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं, भाई उस स्टेज तक तो हमको जाना ही नहीं है, उस स्टेज तक तो बिल्कुल टच भी नहीं करना है उसको, राइट। वो तो अलग ही स्टेज हो जाएगा। फिर हमको कोशिश करना है कि अपनी टेंशन को कंट्रोल करो। और ये छोटी छोटी बातें जो मैंने आपको बताई है, मेरे हिसाब से अगर आप इसको फॉलो करोगे आपको डेफिनेटली हेल्प मिलेगी। अगर इन केस मैं कोई पॉइंट मिस कर गया हूँ या किसी को अगर लगता है कि सर ये करने से भी हमारा जो स्ट्रेस है वो कंट्रोल हो सकता है, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे, बाकी बच्चे उसको रीड करेंगे तो उनको भी हेल्प मिलेगी। या अगर आपको कुछ भी और प्रॉब्लम हो रही है वो भी आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। अगर मुझे लगेगा कि हाँ इस पर वीडियो बनानी चाहिए तो ज़रूर मैं आपको बनाऊंगा। देखो सिलेबस हमारा पूरा हो चुका है, मॉक टेस्ट हम कर रहे हैं, तो भाई मैं आपके लिए पूरा का पूरा मटेरियल प्रोवाइड कर चुका हूँ। बस अब मैं यही चाहता हूँ कि आपकी हेल्थ सही रहे, एग्जाम्स की आपको टेंशन ना हो, तो उसी के लिए अब आपको थोड़ी रेगुलरली वीडियोस मिलती रहेगी, है ना। तो प्लीज़ अपना ध्यान रखें, फिजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ ज़रूर ध्यान रखें, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने बोला कि लाइफ का एक छोटा सा पार्ट है ये, इतना कुछ खास इंपॉर्टेंट भी नहीं है, है ना। मेहनत करिए, मेहनत करना इंपॉर्टेंट था, क्योंकि अपना अपना कर्म करना बहुत इंपॉर्टेंट है, अपना काम करना बहुत इंपॉर्टेंट है, वो कर लिया ना, उसके बाद जो होगा वो देखा जाएगा, राइट। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय Shri Krishna, bye bye, take care.